Hi guys, MD here. मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Three Angel's में। Three Angel's में आपका बहुत बहुत नमन है। जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया है, लाइक किया है, उसको बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया दोस्तों। और आप हमारे Three Angel's का सदस्य बनिए, ज़्यादा से ज़्यादा उसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, तभी हमारा चैनल को और भी अधिक प्रोत्साहन मिलेगा दोस्तों। और आपका ढेर सारा प्यार हमको चाहिए ताकि मेरा ये चैनल दिन दुगुना रात चौगुना आगे बढ़े दोस्तों। आपका प्यार ही ऐसा है जो कि मुझे खींच कर लाता है नए नए वीडियो बनाने के लिए दोस्तों। आज हम आपके लिए एक ऐसा वास्तु निवारण बता रहे हैं दोस्तों, जिससे कि आपके घर में कोई भी तकलीफ होता है, कोई भी नज़र लगती है, नज़र दोष है या तकलीफ है या तो कलह होते हैं, तो उसके लिए मैं एक छोटा सा टिप्स बताऊंगी जिससे आपका घर का जो vastu dosh है, जो कलह है, जो झगड़ा है, वो शीघ्र अतिशीघ्र दूर हो जाएगा दोस्तों। उसमें हम आज नमक के बारे में बात करेंगे, क्योंकि नमक एक ऐसी चीज़ होती है दोस्तों जिसमें कि बैड एनर्जी खींचने की बहुत बड़ी शक्ति होती है दोस्तों। नमक बहुत ही अच्छा ऐसा पॉजिटिव चीज़ है, सकारात्मक चीज़ है कि जितनी भी नकारात्मक शक्तियां हैं वो अपने अंदर सोख लेता है दोस्तों, और आपके परिवार को अच्छे से रखता है, सुख समृद्धि लाता है। और जितने भी नज़र, तकलीफ, कलह, जितने भी परिवार में तकलीफ होते हैं वो धीरे धीरे दूर होने लगते हैं दो, दोस्तों। ये मानी हुई बात है, आप ये आजमा के देखिए और कर कर देखिए, तभी आपको फायदा मालूम पड़ेगा। आज हम नमक से वास्तु निवारण की बात करेंगे। दीर्घ काल से नमक को ऋणात्मक ऊर्जाओं से मुक्त का साधन माना गया है दोस्तों। रोते हुए बच्चों को अगर नजर उतारने के लिए नमक का प्रयोग किया जाता है, इसे सामान्यतः सभी जानते हैं। नमक का प्रयोग जो होता है अगर परिवार में, घर में ऋणात्मक ऊर्जाओं से मुक्त के लिए ही किया जाता है, यानी अगर आपके परिवार में बैड एनर्जी है, कुछ तकलीफ है, दुख है, तो वो नमक से शीघ्र अतिशीघ्र दूर हो जाता है दोस्तों। अनेकों बार कई लोगों को ऐसा अनुभव होने लगता है कि यह घर, भवन, दुकान नकारात्मक ऊर्जाओं से ग्रस्त है, तो प्रयोग के रूप में ये देखा गया है कि यदि हम नमक के घोल से ऐसे स्थान को पंद्रह दिनों तक लगातार पोछा लगाते हैं, यानी पानी में डालकर पोछे से पंद्रह दिन तक लगातार घर में पोछा लगाते हैं, तो घर में की जितनी भी बैड एनर्जी है, जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा है, वो धीरे धीरे दूर हो जाएगी दोस्तों, और आपका घर पहले की तरह सुख समृद्धि से भर जाएगा दोस्तों।
साथ ही साथ अगर आपको थोड़ा नहीं फ़ायदा हो रहा है तो किसी एक स्थान के कोने में बिना ढके हुए नमक रख देना चाहिए, ताकि वो जितना नमक है जितना सकारात्मक नमक है, उतना ही वो नकारात्मक एनर्जी को, यानी बैड एनर्जी को वो सोख ले। और सोख लेने के बाद फिर दूसरे दिन उसको वहाँ से हटाकर घर से बाहर फेंक दे दोस्तों, जिससे कि आपका घर जो उतना शुद्ध और पवित्र हो जाएगा। ये क्रिया आपको कम से कम थर्टी डेज़ करना है या फिफ्टीन डेज़ करना है, आपको जितना सुविधा लगे, सरल लगे, वैसा करिए। और फिर आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको क्या फ़ायदा हुआ और आपको कैसा फील हुआ। ये बहुत अच्छी चीज़ है दोस्तों, इससे नकारात्मक ऊर्जाओं का दुष्प्रभाव समाप्त होता देखा गया है। इसी तरह आपके नकारात्मक ऊर्जाओं से प्रभावित कमरे की अगर आपको बहुत ज़्यादा ही नकारात्मक शक्ति नज़र आती है तो पाँच किलो जो बड़ा बड़ा नमक होता है, जो खड़ा नमक होता है दोस्तों, उसको कहीं भी किसी भी कपड़े में बांधकर उसको रख दीजिए और कहीं भी रख दीजिए, इसमें छुपाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी आप रख दीजिए। फिर आप देखिए कि नकारात्मक ऊर्जाओं से आपको मुक्ति अवश्य मिलेगी दोस्तों, और आपका घर पहले की तरह सुख समृद्धि से भर जाएगा, खुशियों से भर जाएगा और साथ ही साथ धन आगमन के भी साधन उत्पन्न होंगे दोस्तों। ये आप करके देखिए, ये मानी हुई बात है, इस बात को आप गांठ बांध लीजिए और अगर आपको थोड़ा बहुत तकलीफ है तो इन उपायों को करके आप अपने घर के वास्तु दोष को भी दूर कर सकते हैं और अपने जीवन में आए हुए दुख कलह को भी आप दूर कर सकते हैं दोस्तों। साथ ही साथ एक और बात है कि आप अगर कई बार अनेकों बार सुना गया है कि आपके घर में टोना टोटका हुआ है या कोई आपके घर घर को बांध दिया है दोस्तों, उसके लिए आप क्या करिए, आपके घर में अगर अशांति हो, बेवजह झगड़ा हो रहा हो, कलह हो रहा हो या समृद्धि में रुकावट आ रही हो, चाहे आपके व्यापार स्थल में चाहे आपके घर में अगर रुकावट आती है तो इसके लिए आप एक काम करिए, आप अपने मकान, दुकान या प्रतिष्ठान के के यहाँ मंगलवार व शनिवार को साफ करके साबुत नमक दोपहर के समय शुद्ध पानी के बर्तन में डाल दें और उसे घुलने दें। देखिए दोस्तों, दो दिन, मंगलवार और शनिवार के दिन साबुत नमक लेकर पानी में पहले घोल लें और उसके बाद शुद्ध पानी में घोल के और जहाँ आपको लगता है कि बैड एनर्जी है, तकलीफ़ है, वहाँ आप उसको छिड़क दीजिए। और अगर आपके पास साबुत नमक नहीं है दोस्तों तो आप सादा नमक भी ले सकते हैं, जिससे कि आपका जो भी बैड एनर्जी है, जो भी नकारात्मक ऊर्जा है, वो धीरे धीरे समाप्त होने लगेगी दोस्तों। इसी तरह फिर उसी समय संध्या के सात बजे से ग्यारह बजे के मध्य में इस नमक घुले हुए पानी को जिन जिन स्थानों पर आपको लगता है कि बंधन है या तकलीफ़ है, टोना टोटका है, उन उन स्थानों के रूम में चारों तरफ़ छिड़क दीजिए। छिड़कने के बाद उसको उसी तरह छोड़ दीजिए और दूसरे दिन जो है वो जिस तरह आप घर की सफ़ाई करते हैं, उस तरह आप सफ़ाई कर दीजिए। ऐसा आप सप्ताह में दो तीन बार आपको अपनाना पड़ेगा दोस्तों, जिससे कि आपको स्वतः ही मालूम पड़ेगा कि मेरा घर कितना सुख समृद्धि से भर रहा है, घर में कलह नहीं हो रहा है, घर में पैसा आ रहा है। ये कुछ ऐसी छोटी छोटी बातें हैं जो दोस्तों आप अपना कर देखिए। है एक छोटी सी बात, आपको पैसा भी नहीं खर्चा करना है और ना कहीं बाहर जाना है, नमक तो घर में मिल जाता है। इस उपाय को करके देखिए और अपने जीवन में, घर परिवार में, व्यापार स्थान में सुख समृद्धि लाइए। और इस उपाय का अगर आपको फ़ायदा होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए और बताइए कि आपको फ़ायदा हुआ दोस्तों। अगर मेरा ये चैनल और वीडियो ये आपको अच्छा लगता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you thank you very much.